सच पेड़ के बीज की तरह होता है, जितना चाहे दफना लो।
नमस्कार दोस्तों, आज के दिन हम बात करेंगे फिल्म भेड़िया मूवी के अभी तक के आठ दिनों के Box Office Collection के बारे में। साथ ही साथ आपको बताएंगे फिल्म दृश्यम 2 के 16 दिनों के Box Office Collection के बारे में। और दोस्तों आपको बताएंगे फिल्म एक्शन हीरो मूवी के भी अभी तक के दो दिनों के Box Office Collection के बारे में। तो दोस्तों अगर आप बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की फिल्मों के अपडेट को जानना चाहते हैं और फैन है काफी बड़े बड़े एक्टर्स के, तो आपके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको हर एक मूवी की अपडेट मिलेगी और मिलेंगे पब्लिक रिव्यू शुद्ध हिंदी में सबसे पहले। दोस्तों अगर हम बात करें सबसे पहले फिल्म भेड़िया की, इस फिल्म को डायरेक्ट करा है आमिर कौशिक ने और फिल्म को प्रोड्यूस करा है दिनेश विजान ने। आखिरकार मूवी को हम सभी के बीच में दो घंटे छत्तीस मिनट के रन टाइम के साथ बनाया गया है। और जब हमने इस फिल्म का पब्लिक रिव्यू लिया तो दोस्तों सभी ने यह कहा है कि मूवी के अंदर कॉमेडी काफी ज्यादा अच्छी है। हालांकि दोस्तों सभी ने इस फिल्म के वीएफएक्स की तारीफ करी है, पर दोस्तों कुछ बंदों ने यह कहा है कि फिल्म का क्लाइमेक्स कुछ खास देखने के लिए नहीं मिला। इसके अंदर दोस्तों आपको पता चलेगा कि भेड़िया मूवी के अंदर आपको कॉमेडी क्लाइमेक्स से कहीं ज्यादा अच्छी लगने वाली है। दोस्तों आपको जानकारी के लिए बताना चाहूंगा कि फिल्म भेड़िया को बॉक्स ऑफिस पर लगे हुए को आज आठवां दिन स्टार्ट हो चुका है, जहां पर दोस्तों फिल्म भेड़िया ने अपने पहले ही दिन ताबड़तोड़ कलेक्शन करे और दोस्तों कमाए सात करोड़ पचास लाख रुपए। वहीं पर फिल्म ने अपने दूसरे दिन कमाए नौ करोड़ रुपए और फिल्म का तीसरे दिन का कलेक्शन रहा बारह करोड़ तेरह लाख रुपए का। इसी के साथ दोस्तों फिल्म ने अपने चौथे दिन तीन करोड़ पिचासी लाख रुपए का आंकड़ा पार कर दिया था। इसी के साथ अगर हम बात करें फिल्म के पांचवें दिन की, तो फिल्म ने अपने पांचवें दिन तीन करोड़ पैंतालीस लाख रुपए कमाए हैं। फिल्म का छठे दिन का कलेक्शन रहा दो करोड़ अस्सी लाख रुपए का। इसी के साथ दोस्तों फिल्म ने अपने सातवें दिन यानी कि अपने पहले हफ्ते के आखिरी दिन में तीन करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया है, जहां पर इस फिल्म का पहले हफ्ते का टोटल कलेक्शन बयालीस करोड़ पांच लाख रुपए हो चुका है, जो कि दोस्तों काफी ज्यादा निराशाजनक देखने के लिए मिल रहा है। पर दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म के आठवें दिन के प्रेडिक्शन की, तो जिस हिसाब से फिल्म का बज़, क्रेज, ऑक्यूपेंसी देखने के लिए मिल रही है, फिल्म भेड़िया मूवी हम सभी के बीच में अपने आठवें दिन लगभग चार करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर रही है, जिसके चलते इस फिल्म का आठ दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन सैंतालीस करोड़ रुपए हो चुका है। तो दोस्तों अगर आपने फिल्म भेड़िया को देख लिया तो आपको मूवी कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म दृश्यम 2 की, तो आप सभी को पता है कि यह मूवी एक family drama crime thriller film है, जिसके अंदर आपको Ajay Devgn, Tabu मैम और Akshay Khanna की बेहतरीन एक्टिंग देखने के लिए मिलती है। आखिरकार दोस्तों फिल्म के अंदर हम सभी को काफी अच्छा इमोशन देखने के लिए मिलता है और जो फिल्म का क्लाइमेक्स है वो वाकई में आपको हिला के रख देता है। यही कारण है कि फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर लगे हुए को अभी तक पंद्रह दिन से ज्यादा हो चुके हैं और फिल्म के जो कलेक्शन है वो दिन ब दिन बढ़ते ही जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, फिल्म को डायरेक्ट करा है Abhishek Pathak ने और फिल्म को प्रोड्यूस करा है भूषण कुमार ने। मूवी को हम सभी के बीच में दो घंटे बीस मिनट के रन टाइम के साथ में बनाया गया है। मूवी को तीन हजार पाँच सौ स्क्रीन पर रिलीज करा गया था। आखिरकार दोस्तों Ajay Devgn सर ने एक बार फिर से इतिहास रच दिया है, क्योंकि इसके पहले जब लॉकडाउन लगने वाला था जब तानाजी फिल्म ने दो सौ करोड़ रुपए से ज्यादा का कलेक्शन करा था और दोस्तों उसके बाद में दूसरी ऐसी कोई सी फिल्म नहीं है जिसने दो सौ करोड़ रुपए का आंकड़ा पार करा हो। पर दोस्तों अगर हम बात करें दृश्यम टू की तो Ajay Devgn सर एक बार फिर से हम सबके बीच में बाजी मारने वाले हैं, क्योंकि इनकी फिल्म दृश्यम टू एक बार फिर से साल की एंडिंग की मेगा ब्लॉकबस्टर फिल्म हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म ने अपने पहले दिन पंद्रह करोड़ अड़तीस लाख रुपए का आंकड़ा पार कर दिया था। इसी के साथ दोस्तों फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में एक सौ चार करोड़ छाछठ लाख रुपए का आंकड़ा पार कर दिया था। वहीं पे अगर हम बात करें फिल्म के दूसरे हफ्ते के कलेक्शन की तो फिल्म ने अपने दूसरे हफ्ते में अट्ठावन करोड़ बयासी लाख रुपए का आंकड़ा पार कर दिया, जो कि दोस्तों देखने में काफी कमाल की बात है, क्योंकि अभी तक बॉक्स ऑफिस पे कुछ खास कलेक्शन नहीं कर पाई है दूसरी फिल्म में। वहीं पर अगर हम बात करें फिल्म के पंद्रहवें दिन के कलेक्शन की तो फिल्म ने अपने पंद्रहवें दिन चार करोड़ बीस लाख रुपए का आंकड़ा पार कर दिया है। वहीं पे इस फिल्म ने अपने सोलहवें दिन यानी कि शनिवार का प्रिडिक्शन बताया है पांच करोड़ पचास लाख रुपए का, जिससे कहना गलत नहीं होगा कि फिल्म दृश्यम टू अपने सोलह दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन एक सौ बहत्तर करोड़ पचास लाख रुपए कर चुकी है। और दोस्तों वर्ल्ड वाइड मार्केट में इस फिल्म का जो कलेक्शन है वो लगभग दो सौ आठ करोड़ रुपए के समथिंग का आ रहा है। दोस्तों अगर आपने फिल्म दृश्यम टू को देख लिया तो आपको मजा आया या कि नहीं, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी के साथ दोस्तों अगर हम बात करें आयुष्मान खुराना की best action thriller film an action hero की, तो दोस्तों आप सभी को पता है कि आयुष्मान खुराना अभी तक हम सभी के बीच में कॉमेडी का अवतार के अंदर बताए जाते थे और दोस्तों उनकी फिल्में हम सभी को काफी ज्यादा हंसाती थी और इमोशनल टच करती थी। वो हर बार अपनी फिल्मों के साथ में कुछ आविष्कार करते हैं और दोस्तों कुछ नया कंटेंट लेके आते हैं। यही कारण है कि आयुष्मान खुराना की फिल्म को जिसका नाम रखा गया है एन एक्शन हीरो, वो हम सभी के बीच में ऑडियंस को पसंद आ रही है और दोस्तों रिव्यू मिक्स टू पॉजिटिव निकल के आए हैं। अगर आपने इस फिल्म का पब्लिक रिव्यू नहीं देखा तो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हैं। हाँ, इस फिल्म के अंदर इस फिल्म के जो विलन है जयदीप अलावा, उनका भी किरदार काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन था। यही कारण है कि ऑडियंस की तरफ से मूवी को टेन आउट ऑफ सिक्स स्टार की रेटिंग देखने के लिए मिली है। इस फिल्म को डायरेक्ट करा है अनिरुद्ध लिया ने, वहीं पर इस फिल्म को प्रोड्यूस करा है भूषण कुमार ने और मूवी का रन टाइम दो घंटे बारह मिनट का बताया गया है। अब अगर हम बड़े फिल्म के बजट की तरफ, तो दोस्तों इस फिल्म का जो फाइनली बजट बताया जा रहा है वो लगभग तीस करोड़ रुपए है। और दोस्तों जो सूत्रों के हिसाब से हमको अपडेट पता चली है वो बजट बता रहे हैं पंद्रह से अट्ठारह करोड़ रुपए का। और दोस्तों अगर इन दोनों में से एक बात भी सच है तो मेरे हिसाब से एक्शन हीरो फिल्म एक काफ़ी बड़ी फ्लॉप फिल्म साबित होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि एक्शन हीरो जिसके अंदर आपको आयुष्मान खुराना एक एक्शन किंग के अंदर नजर आने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, इनकी फिल्म ने अपने पहले ही दिन एक करोड़ पचास लाख रुपए का प्रिडिक्शन बताया था, जो कि दोस्तों यह फिल्म उसकी भी उम्मीदों पर खड़ी नहीं उतरी और फिल्म के कलेक्शन काफ़ी ज़्यादा डाउन देखने के लिए मिले।
वहीं पर दोस्तों इस फिल्म ने अपने दूसरे दिन का जो प्रेडिक्शन है वो लगभग 2 करोड़ के आसपास का बताया है, जिसके चलते इस फिल्म ने अगर अपने दूसरे दिन 2 करोड़ रुपए भी कमा लिए तो फिल्म का 2 दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन 3 करोड़ 50 लाख रुपए हो जाएगा। अब दोस्तों जहां पर फिल्म का बजट 30 करोड़ रुपए है और फिल्म ने अपने 2 दिनों में ही 3 करोड़ का आंकड़ा पार करा हो तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि फिल्म अपना बजट रिकवर करने में एक काफ़ी बड़ी समस्या पैदा करने वाली है। अब दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है, आपको इन दोनों में से कौन सी फिल्म अच्छी लगी, film action hero, film Drishyam 2 या फिल्म दोस्तों काफ़ी बेहतरीन भेड़िया? कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी ही अपडेट जानने के लिए आपके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।